उपवन मंडल कन्नोद के वन परिशेत्र कन्नोद की सब्रेंज कन्नोद ननासा कुस्मानिया के बेश कीमती घने जंगलों में आई दिन अवेत कटाई का मंदर जारी है वन कर्मी रात्री गश्ती भी करते हैं फिर भी धन्दा खोर मौका पाकर हाथ मार देते हैं इसका मुखे कारणिया है कि गश्ती वाले वाहन से रोड रास्ते पर ही घूम फिर कर आ जाते हैं और लकडी चोर घने जंगल में अंदर लकडी काट कर सिलिया बना कर अपना काम करके चले जाते हैं और जब गश्टी वाले आ जाते हैं तो फिर अल सुबह माल ले जाते हैं यह कटू शर्त है यह वाक्या सुबह गूमने वाले चस्म दीद लोगों ने मीडिया को बताया विभाग के कर्मचारी तो गश्टी के नाम पर रोड भ्रमर कर अपनी ड्यूटी की इतीश्री कराते हैं और लकडी कटाई का काम जारी रहता है अवेर लकडी कटाई का तांडा और रात्री होते ही शुरू होकर सुबह तक जारी रहता है मीडिया की टीम जब घने जंगल के अंदर तब पहुंची तो नजारा दिल दहला देने वाला दिखाई दिया जो रोड से काफी अंदर है जहां कभी कबार ही वन कर्मी जाते होंगे अधिकान समय तो नाम मातर के रुपए दे कर रखे सुरक्षा श्रमिकों के भरोसे ही कीमती जंगल रहता है अब इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि हमारा जंगल कितना सुरक्षित है हाली में पांच मई को कन्नौत बीट में कुछ पेड़ काट दिये गए इस प्रकार शपरह समाचार से स्टाफ में खल बली मची हुई है इस कारण सही जानकारी मांगने पर अबदरता से पेश आ रहे हैं